हेलो, हाय, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरा आज के न्यू वीडियो में। आज का जो डेट है वो है 28 अक्टूबर 2020। आज जो मैं स्टॉक के बारे में फॉलोअप देना चाहता हूँ वो है, वो स्टॉक है coromandel international. ठीक है, ये स्टॉक के चार्ट के बढ़ने के पहले मैं आपको कुछ चीज़ बोलना चाहता हूँ कि आप कोई स्टॉक जो सेलेक्ट करते हो उसको लॉन्ग टर्म के लिए कैसे होल्ड कर रख सकते हो, उसमें क्या क्राइटेरिया फिट होना है, जो भी चीज़ें मैं आपको इसमें चार्ट के थ्रू बताऊंगा। मैं जब भी कोई स्टॉक देता हूँ अपडेट, या तो जो भी स्टॉक में बोलता हूँ कि अभी होल्ड रखना है या नहीं रखना, मैं क्या-क्या देखता हूँ क्या-क्या नहीं देखता हूँ, ये चार्ट एकदम क्लासिक एग्जाम्पल है। इसमें काफ़ी अच्छे फॉर्मेशंस बने हैं। ऐसे स्टॉक्स होल्ड रखने के लिए कोई दिक्कत नहीं है। इसमें कुछ नया दिख रहा है वो सब चीज़ मैं आपको शेयर करूँगा। वो सब बोलने के पहले एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ कि जो भी वीडियो ये फर्स्ट टाइम देख रहा है वो एक चीज़ जान लीजिए कि मैं कोई सेबी का कोई रजिस्टर्ड नहीं हूँ। जो भी मेरे वीडियोस बनते हैं वो सब एजुकेशनल पर्पस के लिए ही होते हैं। ठीक है, ये जो आपके सामने है मेरा ब्लॉग का लिंक है। मैंने ये कोरोमंडल के बारे में दो बार मेरे ब्लॉग पे लिखा। ब्लॉग पे फर्स्ट ऑफ ऑल मैं जब यूट्यूब नहीं करता था, मैं जब लिखता था लेवल्स, तो ये आपके सामने दिख रहा है थर्ड दिसंबर 2019। मेरा पास ये स्टॉक है पोर्टफोलियो में, ये पोर्टफोलियो में है और मुझे 480 से लेके 490 के प्राइस में। अभी तक मैंने एक भी शेयर बेचा नहीं है। इस सब चीज़ का रीज़न मैं इस चार्ट में बताऊंगा कि मेरे कौन से बेसिस पे जो स्टॉक्स होते हैं लॉन्ग टर्म के लिए पिक रखता हूँ और मैं उसको बेचता नहीं हूँ, वो सब चीज़ इस चार्ट में दिखेगा। उसके बाद मैंने एक फॉलोअप दिया था 26 मई 2020 को, ये यूट्यूब को वीडियो के थ्रू दिया था और इसमें आपको मैं पूरा डिटेल बताया था। तो जिस किसी को देखना है तो 26 मई 2020 को मैंने दिया था। वो सब चीज़ मैं फिर से एक बार इसमें बताऊंगा शॉर्ट में। डिटेल में मैंने 26 मई 2020 को मैंने coromandel international के बारे में बताया था। तो अभी coromandel international में क्या दिख रहा है, कैसे नहीं दिख रहा है, वो सब चीज़ मैं आपको अभी चार्ट की तरफ ले चलता हूँ। ये आपके सामने जो है ये coromandel international का मंथली टाइम फ्रेम है। ये जो भी मेरे वाटर मार्क्स है उसके लिए सॉरी, पर मैंने पूरा कोशिश किया मेरे वाटर मार्क्स हटाने के लिए, क्योंकि ये सब चीज़ करने के लिए काफ़ी मेहनत लगता है। तो मैं नहीं चाहता कि कोई ये चीज़ लेके जाके ऐसे घुमा यहाँ वहाँ पे, तो उसके लिए सॉरी। ठीक है, तो ये coromandel international के, इंटरनेशनल के जितने भी आपके सामने जो ट्रेंड लाइन्स है वो सब ट्रेंड लाइन कनेक्ट हो गए एक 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 करके। अगर वीडियो आप एंड तक देखोगे तो आपको पूरा समझेगा, अगर स्किप करोगे तो आपको नहीं समझेगा। और अगर आपको अभी तक पसंद आया रहेगा और आगे पसंद आएगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ठीक है, तो पहले बात तो मैं कोरोमंडल के बारे में आपको बता दूं। कोरोमंडल का जो डाटा है आपको दिख रहा है यहाँ से कितना बड़ा ब्रेकआउट है, 1995 से लेके मैं एक भी ट्रेंड लाइन ड्रॉ नहीं किया क्योंकि आपको दिख ही रहा है 2003 से आठ रुपये के बाद जो ये स्टॉक भागा है तीन सौ पचपन, उससे भी ज़्यादा भागा है। तो इसमें करेक्शंस आए हैं, गए हैं। तो ऐसे स्टॉक्स अगर आपके पास होते हैं या तो आपको पिकअप करना है, मेरे जितने भी मैं जब चार्ट चालू करता हूँ तो मंथली से चार्ट करता हूँ, चालू करता हूँ देखना, ताकि इसमें दिख जाता है कितना स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट है और रिटेस्ट है। तो आपको दिख रहा है यहाँ पे कोरोमंडल में, यहाँ पे जो ब्रेकआउट हुआ था मंथली में 2008 में, और यहाँ पे कुछ रिटेस्ट हुए थे। तो जैसे कि मैं मेरे जो भी चार्ट में मैं बताता हूँ रिटेस्ट मतलब अगर इसमें डेली वीकली में जाएँगे तो आपको दिख जाएगा कि आपके स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए। मेरे बहुत सारे वीडियोस में मैं बताता हूँ। तो यहाँ पे ब्रेकआउट होने के बाद ये लाइन पे रिटेस्ट हुआ है 2009 में। रिटेस्ट होने के बाद फिर से ब्रेकआउट हुआ है, दिख रहा है यहाँ पे। तो ये जो भी दिख रहा है आपको सब ब्रेकआउट ही ये दिख रहा है। यहाँ पे रेजिस्टेंस है, कितने टॉप बन गए यहाँ पे, एक दो तीन चार पाँच टॉप, पाँच रेजिस्टेंस बने। तो जब ऐसे रेजिस्टेंस बनते हैं तो स्टॉक कहाँ पे लेना है, कैसे लेना है, तो ये आपको दिख रहा है। ये ये जो ग्रीन लाइन है मैंने ऐड किया है, एक मिनट इसको ज़रा मैं जोड़ लूँ, थोड़ा हिल गया, ठीक है। तो ये ग्रीन लाइन दिख रहा है आपको यहाँ पे, ये इसके सपोर्ट है, ये सपोर्ट आपको आगे भी कनेक्ट कराऊंगा मैं। ये ग्रीन लाइन पे ध्यान दीजिए। और ये जो टॉप है ना यहाँ पे, ये टॉप अभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कहाँ पे, ये आपको ऊपर की तरफ, प्लीज़ ज़रा कर्सर पे ध्यान दीजिए। तो ये ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये नीचे काफ़ी सपोर्ट इंपॉर्टेंट है। तो ये दो ग्रीन लाइन पे आप ध्यान दीजिए आगे जाके कैसे ये एक्ट करता है। तो पहले मैं कनेक्ट कनेक्ट करा देता हूँ। तो दिख रहा है आपको ये पहले जो सपोर्ट है ग्रीन वाला यहाँ पे, और ये जो है दिख रहा है यहाँ पे काफ़ी अच्छा हैमर है, मंथली है। मंथली अगर पेशेंस है, अगर आपके पास स्टॉक है, आपको विश्वास है, अगर लग रहा है डेली वीकली में रिवर्सल और सही चल रहा है तो आप होल्ड रखने में कोई दिक्कत नहीं। ये मंथली में ये हैमर है, फिर से ये सपोर्ट लेने के बाद ये दिख रहा है आपको यहाँ पे, और ये जो ग्रीन वाला जो था ना, जो ये वाला ऊपर का लाइन, ये अभी भी सपोर्ट यहाँ पे ऐड कर रहा है। मैं आपको डेली वीकली में दिखाऊंगा तो आपको और काफ़ी क्लियर समझाएगा, समझ जाएगा। पहली बात तो मैं आपको बता दूं, जिस किसी ने वीडियो देखा है या नहीं देखा मुझे कुछ आइडिया नहीं है, कोई देखे उसका विश्वास मतलब पता नहीं। एनीवे यहाँ पे मैंने एंट्री लिया था, ये एंट्री था मेरा कुछ 470 480 के बीच में, मेरे को देखना होगा। मैंने एक भी स्टॉक बेचा नहीं है। तो ये आपको दिख रहा है ये लाइन फीस है, जो ट्रेंड लाइन जितने भी है ना वो आपको सब कनेक्ट हो गए वीडियो के एंड तक। तो ये यहाँ पे था, आपको दिख रहा है यहाँ पे ये वाला जहाँ पे मैंने कर्सर रखा है, यहाँ पे इसने रिटेस्ट किया है। तो इसको मैं कनेक्शन दिखा देता हूँ आपको पहले। दिख रहा है यहाँ पे आपको ये, ये एक यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ था और वहीं पे रिटेस्ट हुआ, तो लगा ठीक है चलो ये होल्ड रखते हैं। आपको मैंने इसके पहले के वीडियो मैंने सब डिटेल बताया था सब चीज़। तो एनीवे ये सिर्फ एक शॉर्ट सा है। और यहाँ पे मेरा दूसरा मैंने फॉलोअप किया था जब ये काफ़ी तगड़ा रेजिस्टेंस पे आया था। आपको दिख रहा है ये एरो पे, ये मेरा 26 मई 2020 का मेरा वीडियो था, यूट्यूब पे मैंने पूरा डिटेल में बताया था कि क्या पॉसिबिलिटीज है। ये पहले का हो गया, अब कैसा दिख रहा है जो कोरोमंडल के आपके सामने है, ये डेली का है, अब जो चल रहा है वैसा, ठीक है। ये अगर आज का क्लोजिंग प्राइस देखोगे, आज 28 अक्टूबर 2020 है, आज का जो क्लोजिंग प्राइस है 728।
तो अभी तक मैंने स्टॉक एक भी बेचा नहीं है, ठीक है। ये जो आपको दिख रहा है ग्रीन लाइन, ये वाला जो लाइन जो मैंने स्टार्ट में बताया था मंथली में काफ़ी अच्छा रजिस्टेंस था, जो 26 मई को मैंने वीडियो अपलोड किया था उसमें भी मैं लेवल्स बताया था। तो ये स्टॉक मेरा मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ये है इसका, जो ये बोलते हैं ना 681, तो मैंने 650 के आसपास रखा है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस। उसका रीज़न मैं आपको इसके पहले के एक स्लाइड्स में बता दिया था। ये जो ग्रीन वाला लाइन है काफ़ी अच्छा होल्ड है। अभी इसमें कुछ नया पैटर्न बन रहा है, अभी तक इसमें कुछ कंफर्मेशन आया नहीं पर बन रहा है। ओवरऑल मुझे स्ट्रक्चर में कोई वीकनेस नहीं लग रहा है, ठीक है। एक मिनट में ये जरा लाइन है ना, ये जरा टेढ़ा मेढ़ा हो गया, इसको सीधा कर दूँ। तो अभी तक मुझे ये कोरोमंडल में कोई वीकनेस लग नहीं रहा है ताकि मैं ये स्टॉक बेचूँ। बट अभी इसमें मूव कब आएगा कोरोमंडल में और कैसा आएगा मूव, जिस किसने होल्ड रखा है या तो जो कोई सीखना चाहता है वो देख लीजिए। तो जब तक ये ट्रेंड लाइन ब्रेक नहीं करेगा ना 742, तो भी प्रिसाइज अगर साढ़े सात सौ से लेके सात सौ साठ, मतलब सेवन फिफ्टी से लेके सेवन सेवेंटी रुपीज़ का ब्रेकआउट देना चाहिए कोरोमंडल डेली में, ठीक है। इमीडिएट आपको क्या मिलेगा टारगेट, जो सेवन सेवेंटी फिफ्टी से सेवेंटी में फिर से ये आ जाएगा इसका आठ सौ चौंतीस रुपये दिख रहा है आपको, जो पहले के जो टॉप थे ना eight hundred and thirty four rupees आ जाएगा फिर से। आपको मैं मंथली में फिर से दिखाऊंगा नज़दीक में, तो आपको अच्छे से समझ आएगा। तो 834 से लेके 850 रुपीज़ आएगा इमीडिएट। तो अब जो भी सोचोगे बोलेगे भाई मैंने बेचा क्यों नहीं 834 से लेके 850 तक, अभी क्यों वेट करना है, अगर अभी बेचना है तो साढ़े एट थर्टी से 850 में ही आएगा, तो क्या करना है। देखो इसमें पॉसिबिलिटीज़ और भी है बनना, क्योंकि इसमें कोई वीकनेस नहीं है ओवरऑल चार्ट में, ठीक है। और एंट्री था 470 से लेके 480 के बीच में, तो मेरा ऑलरेडी पैसे डबल हो गए हैं, ठीक है। तो मैंने इसके पहले भी मैंने ट्विटर में लिखा था कि आपको प्रॉफिट कैसा बुक करना है। अगर पैसा आपका डबल होता है कोई भी स्टॉक में, तो पहली बात तो आपका पैसा निकाल लीजिए, इन्वेस्टमेंट जो किया है वो निकाल लीजिए, तो आपका इसमें क्या प्रॉब्लम कुछ भी नहीं है as of as of now, आपका इन्वेस्टमेंट जाएगा नहीं। ये तो एक हो गया बेसिक सा, ठीक है। अब इसमें क्या दिख रहा है पैटर्न, मैं ना ये कैंडल्स में समझेगा नहीं, तो मैं फिलहाल ना इसको एरो में कर देता हूँ। तो जिस किसी ने देखा रहेगा, अभी ये एरो करने के बाद ना थोड़ा सा चेंजेस हो जाता है, तो ये मैंने एरो कर दिया यहाँ पे, ठीक है। ये हो गया अभी इसका फ्लैग, क्योंकि अगर मैं कैंडल में दिखाऊंगा तो आपको समझेगा नहीं। तो ये हो गया इसका फ्लैग ओवरऑल। तो दिख रहा है आपको ये फ्लैग का ब्रेकआउट कब देना है, जो जो मैंने लेवल्स बोला था डेली में कैंडल्स में, वही वही में उसमें ही जाएगा, ठीक है। बस इसको थोड़ा मैं एडजस्ट कर देता हूँ ताकि किसको समझ जाए, या तो मतलब जो भी, क्योंकि मैं कैंडल में लेके जाएगा तो फिर से ये प्रॉब्लम हो जाएगा, मतलब ये थोड़ा मुझे चेंजेस करना पड़ेगा। तो जो लेवल्स बोला था वही लेवल पे ध्यान दीजिए। अगर ये ब्रेकआउट देता है तो मेरे को यहाँ से गिनना टारगेट इसका 450 से लेके कहाँ से गिनना है टॉप 850, तो मतलब कहाँ से और चार सौ रुपये जाना है स्टॉक का। ये आपके सामने जो है मैंने चेंज कर दिया वीकली से, सॉरी फिर से मैंने कैंडल में लेके आ गया।
मंथली में लेके आ गया। तो अगर जो भी लेवल्स मैंने दिया है, अगर वो लेवल ब्रेकआउट करता है तो मैंने चार टारगेट आपको बोल दिया हूँ, वो ब्रेकआउट के बाद चार सौ रुपये जाना है। चार सौ रुपया मतलब जो है तो कम से कम इसका हज़ार से बारह सौ रुपया फिर से जाना है coromandel international का। हज़ार से बारह सौ जाने के पहले जैसा कि आपको बताया था, मैं मंथली दिख रहा है यहाँ पे कुछ टॉप्स बने हैं, यहाँ पे दिख रहा है मंथली टॉप। तो ये टॉप काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्रॉस करने के लिए, ठीक है। ये जो मैं ब्लू लाइन स्टार्टिंग में आपको डेली में बताया था ना, ये अगर मैं कनेक्ट कर लिया तो ये एक मंथली टॉप होता है 830, तो 830 से लेके 850 रुपया टॉप क्लोज करना चाहिए। तो ये अगर ये लेवल क्रॉस करता है कोरोमंडल का तो पूरा पॉसिबिलिटीज है टारगेट का, ठीक है। अभी मैं आपको वीडियो के एंड में एक बार डिस्क्लेमर दिखा देता हूँ। जिस किसी को वीडियो पसंद आ रहेगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि ये सब चीज़ में काफ़ी मेहनत लगता है। और मेरा एक्सपेक्टेड एज ऑफ now कुछ नहीं है, क्योंकि मैं कुछ भी पूछा नहीं अभी तक। मेरे ब्लॉग पे मैं लिख रहा हूँ काफ़ी टाइम से, और मेरे इक्विटी में काफ़ी दस साल से हूँ मैं। मेरे जो भी आने हैं मेरे शेयर मार्केट से आ जाते हैं, मेरे इन्वेस्टमेंट से या तो मेरे पिक से, ठीक है। तो ओवरऑल मेरा डिस्क्लेमर है, जिस किसी को वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अगर आप ब्लॉग पे विजिट करते हो तो ये जैसे कि आपके सामने एडवर्टाइजमेंट चलते हैं ना, अगर आपको जमे तो एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक कर दीजिए, नहीं तो इट्स योर चॉइस, ठीक है। Thank you.